हेलो एब्रिबन वेल्कम टू माई चैनल मीठा और मसाला आज बनाएंगे रायता जो हर एक की पसंद है और गर्मियों में हर घर में बनता है आज मैं आपके साथ अपनी रेसिपी शेयर कर रही हूं इस शुरू करते हैं मैंने 500 ग्राम जितना दही लिया है और स्ट्रेनर में डाल के इसका थोड़ा पानी निकाल लिया है ताकि हमें अच्छा गाड़ा दही मिल जाए लेंगे एक बोल में दही और डालेंगे दो चम्मस जितना दूद डालेंगे हाप टी स्पूंज इतनी चीनी तिसी हुई नमक स्वादानू सार पिंक सॉल्ट बारी कटी हरी मिर्ज बारी कटी अध्रक जीरे का पाउडर इन सब को मिक्स कर लेंगे डालेंगे स्लाइस किये वे अंगूर और मिला लेंगे डालेंगे अंगूर से और धनिया के पत्ते से सर्फ कर देंगे ये धनिया और पुदिना के पत्ते हैं डालेंगे आधी हरी मिर्ज आधी टीस्पून जितनी चीनी नमक स्वादानू साल थोड़ा सा पिंक सॉल जीरे का पाउडर और आधा चम मजितना दही डालके इसका एक पेस्ट बना लेंगे डालेंगे इस पेस्ट में दही और मिक्स करेंगे बारिक कटी अध्रब और अनार के दाने इन सब को मिक्स कर लेंगे और सार्फ करेंगे कुछ अनार के दाने डालके उबलते हुए पानी में डालेंगे अंगूर और एक मिनट तक के लिए उबाल लेंगे अब दही में डालेंगे चीनी दो चम मजितनी इस करेंगे यह इलाइची पाउडर दो लॉंग मैंने पाइनापल रायता भी बनाया है लिंक आई बटन में दिया है थोड़ी सी पीसीवी केसर मैंने यह अंगूर के साथ बनाया है आप किश्मिस के साथ भी बना सकते हो करेंगे अच्छे से मिक्स और सर्फ करेंगे केसर से डेकोरेट करके वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें हुआ है